हेलो फ्रेंड्स, मैं अनुपम, आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में chana dal paratha बनाएंगे, जो आम के साथ में बहुत ही टेस्टी लगता है और इस समय इसका सीज़न भी चल रहा है। चलिए बनाते हैं दोस्तों। रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर क्लिक कीजिए, जिससे आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए पराठा बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए सबसे पहले चना दाल ले लेते हैं। ये चना दाल है, हमने रात भर इसको भिगो दिया है, जिससे अच्छे से फूल चुकी है ये। आप चार पाँच घंटे के लिए भी भिगो सकते हैं, अच्छे से फूल जानी चाहिए दाल। अब हम एक कुकर ले लेते हैं और उसमें थोड़ा सा सरसों का तेल डाल देते हैं। तेल को गर्म हो जाने देते हैं। तेल भी गर्म हो चुका है। अब हम थोड़ी सी हींग डाल देते हैं, एक छोटी चम्मच जीरा डाल देते हैं, थोड़ा सा और जीरा डाल देते हैं। जीरा अच्छे से पक जाने देते हैं। अब हम हरी मिर्च और लहसुन डाल देते हैं और अच्छे से लहसुन को भी पका लेते हैं। ये दाल हम बिना पीसे ही बनाएंगे, ऐसे ही पका के बना लेंगे, पीसने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए लहसुन भी थोड़ा सा ब्राउन हो चुका है। अब हम दाल को डाल देते हैं कुकर में। और अच्छे से एक बार चला देते हैं। अब हम थोड़े से मसाले ऐड कर लेते हैं। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला, टेस्ट अकॉर्डिंग नमक। अब हम सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। पानी उतना डालना है जिससे दाल अच्छे से गल जाए और पानी भी ज़्यादा ना बचे। अब हम ढक देते हैं कुकर को और ढक के पाँच छः सीटी में पका लेते हैं। अब हम आटा गूँथ लेते हैं। उसके लिए हमने आधा के जी आटा ले लिया है गेहूं का। अब हम थोड़ी सी अजवाइन डाल देते हैं क्रश करके, थोड़ा सा नमक डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छा सा आटा गूँथ लेते हैं। जैसे रोटी बनाने का आटा गूँथते हैं, बस उतना ही गूँथना है, ना ज़्यादा हार्ड गूँथना है ना ज़्यादा सॉफ्ट।
देखिए हमने आटा गूँथ लिया है, अच्छे से चिकना कर लेते हैं और ढक के रख देते हैं। अब हम दाल देख लेते हैं, दाल भी हमारी पक चुकी है, सीटी खोल के देख लेते हैं। देखिए हमारी दाल अच्छे से पक चुकी है, पानी भी नहीं बचा है। अब हम थोड़ा सा ऐसे मैश कर लेते हैं कलछी से। ऐसे ही चलाते रहेंगे तो अच्छे से मैश हो जाएगी। थोड़ा सा दाल गीली लग रही है, इसलिए थोड़ा सा इंडक्शन पर और चढ़ा देते हैं और थोड़ी सी दाल ऐसे ही चलाते हुए सुखा लेते हैं। देखिए हमारी दाल सूख चुकी है, पानी अच्छे से सूख चुका है। अब हम एक थाली में निकाल लेते हैं और अच्छे से ठंडा कर लेते हैं। ठंडी हो जाएगी तो ये दाल अच्छे से सूख जाएगी। देखिए अच्छे से ऐसे मैश कर लेना है कलछी से, इसको पीसने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए दाल का पानी अच्छे से सूख चुका है और दाल भी एकदम सूखी सूखी दिखने लगी है। थोड़े से फ्लेवर ऐड कर लेते हैं क्योंकि इसमें मिर्ची कम लग रही है, इसलिए लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं और धनिया पत्ती डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए हमने मिक्स कर लिया है। दाल ऐसे दिख रही है जैसे हमने इसको सिलबट्टे में पीसा है, लेकिन बिना पीसे हुए दाल कितनी अच्छी लग रही है। अब हम पराठा बना लेते हैं, उसके लिए आटा ले लिया है जो हमने गूँथ के रखा था और अच्छे से एक बार और मसल लेते हैं आटे को। अब हम थोड़ा सा सूखा आटा ले लेते हैं। अब हम एक पीढ़ा ले लेते हैं और थोड़े से आटे को ऐसे चिकना कर लेते हैं और लोइयाँ बना लेते हैं। अब हम लोई को बढ़ा लेते हैं और दाल को भर लेते हैं और सील कर लेते हैं। अब हम लोई में थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेते हैं और धीमे से बेल लेते हैं। बहुत टाइट नहीं बेलना है, नहीं तो पराठा फट जाएगा। अब हम तवे पे डाल देते हैं। अब हम पलट देते हैं। देखिए एक तरफ से पराठा हल्का सा सिक चुका है। अब हम तेल लगा लेते हैं, आप घी भी लगा सकते हैं। अब हम दूसरी तरफ भी पराठे में तेल लगा देते हैं। ऐसे ही उलट पलट के पराठे को सेक लेना है। ये पराठा खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, आम के साथ में तो बहुत ही अच्छा लगता है। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
उलट पलट के पराठे को सेक लेना है अच्छे से। देखिए हमारा पराठा तैयार हो चुका है। अब हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ऐसे ही सभी पराठा बना के तैयार कर लेते हैं। देखिए ये भी पराठा तैयार हो चुका है। अब हम सर्व कर देते हैं एक प्लेट में। हमने आम के साथ में सर्व किया है। आप सब्ज़ी के साथ में भी सर्व कर सकते हैं या फिर अचार के साथ खा सकते हैं। आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली मेम्बर और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। एक बार ज़रूर ट्राई।